नारत की अर्थ ववस्था को तबाह कर देना चाहते हैं। हम सब को याद होगा जब पहली आउद्यों की क्रांती आई, हिंदुस्तान उसका लाब नहीं उठा पाया। दूसरी तीसरी आउद्यों की क्रांती में भी हम पीछे रहें, लेकिन आज जब चौती आउद्यों की क्रांती का समय है, तो भारत इसे गवान नहीं सकता। मैं फिर कहूंगा, ऐसा आउसर किसी देश के पास बार बार नहीं आता। शौर्ट कर्ट से कोई देश चल नहीं सकता। देश की प्रगति के लिए स्थाई विकास, स्थाई समाधान के लिए काम करना एक लौंग टम वीजन बहुत ही जरूरी है। और स्थाई विकास के मूल में होता है इंफ्रास्टर्चर। एक समय दक्षिन कोरिया, साउथ कोरिया भी गरीब देश था, लेकिन इंफ्रास्टर्चर के माध्यम से उस देश ने अपना भाग्य बदल दिया। आज खाडी के देश इतना आगे इसलिए भी है और लाखो भारतियों को महारोजगार मिलता है, लाखो भारतियों को। क्योंकि उन्होंने भी बीते तीन-चार दसकों में अपने इंफ्रास्टर्चर को मजबुत किया है, आधुनिक किया है और फ्यूचर रेडी किया है। अरे कब आपको पता होगा, आज हिंदुस्तान के लोगों को सिंगापूर जाने का मन करता है। कुछ दसक पहले तक सिंगापूर भी एक सामान्य आईलेंड कंट्री हुआ करता था। फिशरी से कुछ रोजी-रोटी लोग कमा लेते थे। लेकिन सिंगापूर ने इंफ्रास्टर्चर पर निवेश किया, सही आर्थिक नीतियों पर चला। और आज वो दुनिया की अर्थिववस्ता का इतना बड़ा केंद्र बना हुआ है। अगर इन देशों में भी शॉर्ट कट की राजनिती हुई होती, टैक्सपेर का पैसा लुटाया गया होता। तो ये देश कभी उस उंचाई पर नहीं पहुच पाते जहां आज है। देर से ही सही भारत के पास अब ये अवसर आया है। पहले की सरकारों के समय हमारे देश के इमानदार करदित दाताओं ने जो पैसा दिया वो या तो ब्रस्टा चार की बैट चड़ गया या फिर वोट बैंक को मजबूत करने में खब गया। अब समय की मांग है कि सरकारी खजाने की पाई पाई का उप्योग देश की पूझी युवा पीडी के उजवल भविश के लिए निर्मान पर खर्च होनी चाहिए। मैं आज भारत के हर युवा से आगर करूँगा हर टेक्ष पेर से आगर करूँगा ऐसे स्वार्थी राजनितिक दलों को ऐसे स्वार्थी राजनितिक नेताओं को एक्सपोच करिए। आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया येवाली कुनिति लेकर के जो राजनितिक दल चल रहे हैं वे इस देश को भीतर से खोखला कर देंगे। दुनिया के कई देशों में हमने आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया ये ऐसी कुनिति की बजय से पूरी अर्थ बवस्ता को तबाह होते देखा है। हमें मिलकर भारत को ऐसी कुनिति से बचाना है। हमें याद रखना है एक और आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया ये वाली दिशाहिन कुनिति और सिर्फ स्वार्थ है। वहीं दूसरी और देश हीत और समर्पन भाव है। थाई विकास थाई समाधान का प्रयास है। आज भारत के युवाओं के पास जो अवसर आया है वो हम ऐसे ही जाने नहीं दे सकते। और मुझे खुशी है कि आज देश में स्थाई विकास और स्थाई समाधान को सामान्य मानवी का भी जबर्जस समर्थन मिल रहा है। अभी पिछले सब्ता गुजरात में जो चुनाव के नतीजे आये हैं। वो स्थाई विकास और स्थाई समाधान की आर्थिक नीती विकास की रन नीती का पनराम है। मैं शौट कर अपनाने वाले ऐसे राजनेताओं को भी बिनम्रता पुर्वक। आदर पुर्वक कहूंगा कि स्थाई विकास के विजन को समझिये। उसके महत्व को समझिये। आज देश के लिए उसकी कितनी जरुरत है उसको समझिये। सौट कटके बजाए, स्थाई विकास करके भी आप चुनाव जीत सकते हैं। बार बार चुनाव जीत सकते हैं। ऐसे दलों को मैं कहरे चाता हूँ आपको डरने की जरुरत नहीं है। लुटा देने की ये विकृती हैं। करदाताओं की घाड़ी कमाई को लुटा देने की। शौट करट अपनाने वाले ये राजनितिक दल, ये राजनितिक नेता देश के हर करदाता के सबसे बड़े दुश्मन है। जिनका मकसद सिर्फ सत्ता में आना होता है। जिनका लक्ष जूठे वाइदे करके सिर्फ सरकार हड़पना होता है। वो कभी देश नहीं बना सकते आज एक ऐसे समय में जब भारत अगले पचीस वर्सों के लक्षों पर काम कर रहा है। तो कुछ राजनितिक दल अपने नीजी स्वार्त में भारत की अर्थ ववस्ता को तबाह कर देना चाहते हैं। हम सब को याद होगा जब पहली आउद्योगिक क्रांती आई हिंदुस्तान उसका लाब नहीं उठा पाया। दूसरी तीसरी आउद्योगिक क्रांती में भी हम पीछे रहे। लेकिन आज जब चौती आउद्योगिक क्रांती का समय है तो भारत इसे गवान नहीं सकता। क्रांती क्रांती का समय है पारत वारत टौतान नहीं आए उद्योगिक की हम पीछें आउद्योगिक कि आचिट है टूसरी आउद्योगिक